इन्वेस्टमेंट फॉर यू चैनल में डॉक्टर एसी मिद्दल आपका हार्दिक अभिनन्दन करते हैं यहां श्रोताउं के समक्ष हमारा इस चैनल को प्रस्तुत करने का उद्देश उनके मध्य इन्वेस्टमेंट के प्रती जागरूपता उत्पन करना हैं चूंकि इन्वेस्टमेंट एक व्यक्तिगत निर्नेयर डिसीजन होता है ना कि औरों द्वारा प्रेलित इसलिए यह जरूरी या आवशक हो जाता है कि निवेशक या इन्वेस्टर को अपने निवेश या इन्वेस्टमेंट के प्रती आने वाले सभी घटक तत्य फैक्ट या शब्दों के बारे में ज्यान या जानकारी होनी चाहिए यह हमारा उद्देश है इसी परंपरा और शंकला को आगे बढ़ाते हुए यहां पर हमारे आगे यह प्रस्तुत किया गया कि चोकि भारती अर्थववस्था में या इंडियन एकनोमी में इस्टॉक मार्केट या कैपिटल मार्केट एक बहुत बड़ा सेग्मेंट है जो इन्वेस्टर्स को आकरशित करता है इसलिए एक लर्निंग पाइंट अव्यू से एजुकेशनल परपस से यहां पर हम किसी ना किसी स्क्रिप्ट के बारे में हफते में एक बार चर्चा करने का प्रयास करेंगे उसी श्रंखला में आज हम शनिवार को एक स्टॉक जो की Bombay Stock Exchange पर लिस्टेड है जिसका नाम है UP Hotels Limited चूकि हमने ये अध्यन के परपस से है इसलिए हम उनहीं स्क्रिप्ट के बारे में व्याख्या करेंगे या एनलेसिस करेंगे जो सामन्य जन में प्रचलित नहीं है common man उन स्क्रिप्ट के बारे में विशेश जानकारी नहीं रख पाते और उनके लिए जो factors हैं उनके बारे में analysis नहीं कर पाते हैं तो उसी को हम यहां पर एक example UP Hotels Limited का लेके चल रहे हैं आगे का अपना विशे की चर्चा रखने से पहले मैं सभी शोतागरों से यह अपील करता हूँ कि वे इस वीडियो को सुरूर से अंत तक देखेंगे जब ही continuity के साथ विशे और घटक को समझ पाएंगे और साथ में आपका इस चैनल को लाइक करना हमारे लिए आगे आने वाली वीडियो के लिए प्रेणा है और अगर कोई भी हमारे से related आपको या अपने व्यक्तिगत किसी समस्या के साथ इन्वेस्टमेंट पैंटर व्यू से कोई प्रश्न उत्पन होता है तो कमेंट बॉक्स में दीजिए हम उसका उत्तर देंगे और साथ में अपने मित्र फ्रेंड्स के साथ इन सब को शेयर कीजिए जिससे उनको भी इन्वेस्टमेंट से related कॉंसेप्स के बारे में लाब हो स यहां हम चर्चा करते हैं UP Hotels Limited की UP Hotels Limited केवल Bombay Stock Exchange पर लिस्टेड है यह NSC में नहीं है तो अगर आप NSC में देखना चाहेंगे तो यह स्क्रिप्ट आपको नहीं दिखाई देगी इसका अगर आप Bombay Stock Exchange पर देखें तो इसका जो BSC कोड है वो आपका 509960 है इसके द्वारा भी आप इससे समंदित जानकारी Bombay Stock Exchange से ले सकते हैं और अधिक जानकारी कंपनी की जो अधिकरित वेब साइट है वहां से आप ट्राप कर सकते हैं यहां पर हमने सभी information Bombay Stock Exchange और कंपनी की वेब साइट से ही उद्रित किया है जिससे कि किसी भी प्रकार का कोई अब हम यहां शुरू करते हैं देखिएगा हमने लिखा है हमारा चैनल हमने लिखा है यूपी होटिल्स लिमिटेट बेसी कोड भी दे दिया अब यहां पर चूठी हम investment को दो प्रकार से लेते हैं short term और long term mid term की बाद हम अभी नहीं कर रहे हैं तो यदि कोई एक investor अगर अपनी पूंजी का निवेश capital को invest करने के बाद यदि वो कुछ प्रतिक्षा कर सकता है कुछ उसमें धैर्य है तो अंतो गत्त उस व्यक्ति विशेश के द्वारा identify की गई छाटी गई script अवश्य ही उसके लिए एक अच्छा return का साधन बनता है अच्छा capital return मिलता है अगर अब हम यहां इसी script को example करते हुए इसी का हम एक question का answer analytical रूप में लेना चाहें कि यह script हम लोग क्यों इसको ढूनना शुरू करते हैं सबसे पहले कि hotel industry जिसको हम service sectors के साथ भी जोड़ देते हैं या hospitality सेक्टर में यह script आता है चूकि भारती अर्थेवस्था या Indian economy में जिस तरह के का आर्थिक गतिविधियां हो रही है जिस प्रकार से इसमें परिवर्तन हो रहा है हमारी Indian economy जिस direction यानि positive direction में जा रही है उसकी वज़े से हमारे समाज में एक middle income group बहुत तेजी से विक्सित हो रहा है और middle income group दो जगे अपने जो surplus income है उसको consume करता है या उसको खर्च करता है वह है number एक heritage tourism और दूसरा real estate अब यहां हम बात करते हैं heritage tourism की क्योंकि middle income group का जिस समाज से वो बनता है वह समाज कहीं ना कहीं परमपरावादी पुरानी छीजों से जुड़ावा होता है इसलिए उसका tourism का aspect सबसे बड़ा तो heritage tourism होता है नहीं तो एक general tourism होता है जो अपनी family के साथ वो enjoy करना चाहता है अब इस श्रंकला में वह अगर हम UP hotels की बात करें तो UP hotels के पास एक Clark brand से hotels हैं जिसमें Clark Shiraz, Clark Awad इस तरह से Clark Amir इस तरह identify होता है इनके मुख्य रूप से चार जगे hotels हैं लखनव, खुजराहो, आगरा और जैपर बहुत छोटा सा ये equity holding का company है यहां comparison के लिए ये सारी बात बताई जा रही है कि हम कैसे identify करें script का जो face value है वो 10 रुपे है और उसका market capitalization करीब करीब 300 करोर से ज्यादा है और जो stock का high low अगर हम देखें पिछले 52 weeks का तो ये आपके सामने प्रदर्शित है अब interesting है book value तो चुकि बहुत से शदासे हैं जिनको आप इस्तमाल करते हैं किन्तु उनके अर्थ नहीं आते या कैसे calculate किया जाता है इनको उन सबके लिए आने वाली वीडियो में आपके साथ मैं विस्तरिक चर्चा करूँगा तो face value 10 रुपे market capitalization आ गया अब high low की value भी आ गई अब आप यह देखिएगा कि इस script का P.E. क्या है इस script का P.E. 18.3 है अब हमने इस analysis को करने के लिए जिस प्रकार से हमारे पास source मिले उन source के इसाब से हमने इसके median को भी identify किया median एक statistical tool है जिससे हम एक position ढूंडते हैं कि उस value की position क्या होगी highest value और lowest value उसके बीच में वो कहां आता है तो यह बहुत interesting है कि इसकी median values को अगर हम identify करें तो हमको यह पता लगेगा कि इस तरह की script किस तरह का behavior कर सकती है तो यहाँ पर आप देखिएगा कि equity capital ज़्यादा नहीं है केवल 5.5 के आसपास है इस equity capital पर 5 करोर की capital market capitalization यह आ रहा है इसके कारण आ गया अब जो P यह वो यह है और market P अगर हम देखें median P को देखें तो वो यह value निकल के आ रही है तो यह दो values का difference आपको बहुत समझ में आ रहा है कि median में हमने करीब 26 companies के जो analysis का data का जो abstract था वहाँ से लिया है तो यह देखने में आता है कि अगर hotel industry का median निकाला जाए यह आपका hospitality sector की companies का अगर sample collect करके median निकाला जाए तो यह आता है जबकि इसका median value उससे कम है किसी इसके लिए PE के लिए तो कौन सी चीज comfortable हो गई ये UP hotels इस reference में हमारे लिए comfortable है फिर दूसरा आता है return on the जो capital लगा हुआ है उसका अगर हम median देखें तो वो भी हमारे सामने यहाँ पर मौझूद है उसके बाद में अगर market cap यह है और जो median market cap है वो value यह आपके सामने है यह दोनों value आप खुद compare कर सकते हैं इनको मैं बोलने की कोशिश इसलिए नहीं कर रहा हूँ कि आप swim इसको concentrate करें और understand करें उसके बाद में share capital के बाद में अगर quarterly हम इसका net profit देखें particular company का तो यह निकल के आ रहा है जबकि median यह है तो median से उपर है न तो इसका मतलब क्या हुआ कि यह company कहां comfortable है इस issue पे यहाँ पर median निकलने में हो सकता है कि कि किसी company का जो net profit है वो यहाँ हमने two figure जैसे ten है तो हो सकता है वो three figure में भी हो सकता है इसा कोई जरूरी नहीं है पर अगर median value के इसाब से हम अब इस particular company की position देखें तो वो हमको comfortable लग रहे है क्योंकि वो इससे ज्यादा है अब आज़ेए कि इंडिया में या पूरे world में जो covid situation हो ली थी तो अगर pre-covid और post-covid जो Indian economy के अंदर जिस प्रकार से GDP change हो रहा है उसके according क्या particular script behave कर रही है या नहीं कर रही है ये हमारे लिए issue होता है हमारे लिए issue ये नहीं है कि market में कोई script किस तरह से अपना market behavior दिखा रही है चूकि एक investor को एक period of time के लिए investment करना होता है तो उसको long term perspective किसके reference में country या economy के reference में हमारे लिए Indian economy हो गई और Indian economy को किसके reference में हमें देखना है world economy के reference में देखना है world economy में जिस तरह की situation है उसके हिसाब से Indian travel और tourism का क्या status बनेगा जब world में current scenario में जिस प्रकार से uncomfortability आ रही है तो उसके uncomfortability के according Indian जो tourist है वो Indian destination को देखेगा न कि foreign के destinations को देखेगा तो but naturally Indian जो hospitality sector है उसको advantage मिलेगा अब चूंकि ये company बहुत छोटा सा capital रखती है और limited units रखती है जहां से की उसके market potential अपने आप में expose होती है यदि ये सब चीज़े हैं हमें company की website पर जाके देखनी पड़ेगी कि उनका daily room average room rent क्या आ रहा है पर room average क्या income आ रही है weekly क्या रही है, monthly क्या रही है, annual क्या रही है, quarterly क्या रही है उसी के basis पर हम यहां पर इन factors को भी निकालना शुरू करते हैं अब हमने pre और post covid analysis किया चूंकि अभी last quarter इस sample के लिए December 22 है तो pre covid और post covid में अगर हम difference देखेंगे तो अगर particular company जो की जिस economic condition में December 19 में थी जैसे इंडिया की economic condition, world की economic condition में किस तरह से income generate कर रही थी और post covid में किस प्रकार से income का generation हो रहा है वो behavior हमको identify करना चाहिए तो अगर हम देखें sales, sales December 19 में 34 करोर्स थी जो December 22 में 42 करोर्स दिखा रही है इसका मतलब क्या है हमें comparison नहीं करना है हमें यह देखना है कि pre covid, post covid situation में hospitality sector या यह जो hotel industry sector है वो comfortable हो रहा है कि नहीं हो रहा तो इस example से देखें, UP hotels के example से देखें तो यह comfortable दिखा रहा है दूसरा operating profit margin company के operating profit margin चुकि आप investment से related है आपको मालूम है कि operating profit margins क्या से calculate कि जाते हैं नहीं है तो comment box में दीजिए मैं अलग से video बना दूँगा तो operating profit जो है वो 8 करोर से कब 2019 में, December 2022 में वो क्या हो गया 15 करोर, means जो behavior है वो incremental है कहने का अर्थी है कि post covid इस company के लिए condition favorable है ना कि unfavorable operating profit margin देखें तो उसमें भी एक difference आपको दिखाई दे रहा है तो but naturally जब operating profit margin भी बढ़ा इसका मतलब rate of occupancy भी बढ़ रही होगी तभी तो यह आ रहा है अर्था पर room जो income generate हो रही है वो comfortable है तभी तो यह margin हमारे सामने निकल के आ रहा है बात आती है depreciation की तो depreciation का अगर data मैंने इसमें दिया नहीं है यहां पर अगर आप depreciation देखें तो company continuously अपनी capital का depreciation एक जिसको कहना चाहिए constant phase में एक या एक regular manner में दिखाती जा रही है जो इस बात का indication है कि company का जो audit behavior है या जो उसकी financial activity का behavior है वो एक phase manner में है ना कि ups and downs में यह ऐसे चोटे चोटे factors होते हैं जिनको आपको identify करना होता है net profit भी अगर आप देखें pre-covid और post-covid में यह difference है उसके बाद में अगर आप देखें debitter days यानि कि उसका जो income आनी चाहिए उसने जो work किया यानि मान लिजिए उसने room rent किया तो उसकी जो expand जो उसने निकल के आना है वापस कि भाई आपको 5000 रुपीज मेरे को आपको देने तो कित्रे दिन में मैं आपको दे रहा हूं वापस लोटा के that is debitter days तो अगर pre-covid situation में वो 23 days थे जो current scenario में 20 days रहे इसका मतलब क्या हुआ वो जो capital है जो capital या जो working capital का जो cycle है वो बढ़ गया अब जब cycle बढ़ जाएगा तो क्या होगा जो है profit margins बढ़ने शुरू हो जाएंगे operating profits बढ़ने शुरू हो जाएंगे इसलिए debitter days को भी हमको analyze करना होता है और हमने इस company का example से आपको बता है और वही चीज़ ROC जो है equity के उपर जो return है capital जो employed करा हुआ है उसका जो return है अगर December 19 में देखें तो 32 था और यहां देखें तो थोड़ा कम है यह analysis का विशह है कि यहां से यह कम क्यूं है कम है पर profit margins ज्यादा है और debitter days कम हो रहे हैं तो यह margin अगर कम हो रहा है तो वो किस तरह से इसके market के share price को behave कर सकता है क्योंकि बहुत सामन सी बात है कि कोई भी equity share कोई भी market instrument market के behavior से चलता है ना कि किसी influenced behavior से वो जो influenced behavior होता है वो short term होते हैं मान लिजिए कि American economy में कोई position गरबड हो गई तो tourist India में कम आएगा तो एक वो short term fluctuation हुआ तो short term fluctuation में जब पूरा का पूरा आपका hospitality sector को correction देगा तो कोई individual script आपको अगर calculate करेंगे तो वो भी correction देगी हाँ यहाँ जो एक चीज़ देखने को आपको मिलती है कि यहाँ पर इसकी price range comparatively बहुत आपको ज़्यादा लग सकती है बट अगर आप देखें तो capital equity capital क्या है उसके इसाब से market capitalization का behavior क्या है very interesting thing यह है कि इसमें जो promoters की holding है अब आप खुच side पे जाएए उस चीज़ को मैं यहाँ disclose नहीं कर रहा आप थोड़ा सा देखेंगे तो आपको curiosity होगी आप चीज़ों को analyze करना शुरू करेंगे इस script के अंदर एक बहुत बड़ा portion of the equity किसके पास है promoters के और promoters के associations के पास है about more than 80% या उससे थोड़ा और ज्यादा कह लीजिए वो promoter और promoter की जो corporates other corporates होते हैं उनके साथ है public के पास और आप एक सामानिय retail investor को आप क्या मानते हैं जिसकी face value के equity holding 2 lakh से कम है तो वो portion इस example में hardly 4% के करीब है इसलिए इसकी market में float करना या market fluctuations का impact इसके उपर नहीं दिखाई दे रहा है चुकि बीच में यह script क्योंकि अपने analyze कर रहा है यह script stock action से dealist थी फिर करीब एक साल पहले realist हुई है और dealist होने के समय के अगर आप rates देखें आप Bombay stock exchange पे जाईए company की side पे जाईए आपको rates मिलेंगे कि dealisting से पहले क्या था और एक gap आने के बाद realist होने के बाद वो क्या आया तो वो जो differences है वो एक investor को understand करने चाहिए समझने चाहिए कि यह क्यों आ रहे है इसलिए यहाँ हम इस script के बारे में आप से इस hospitality sector का एक example लेके हमने यहाँ analyze किया हमने Indian hotels को नहीं देखा East India hotels को नहीं देखा महंदरास को नहीं देखा या किसी और company को नहीं देखा hospitality sector के लिए एक और script हम अगले Saturday में discuss करेंगे आप guess कीजिएगा और comment box में लिखेगा कि वो कौन सा script हो सकता है जिसको हम discuss करेंगे यहाँ हमने इस script को एक analytical view से देखा है आने वाली दूसरी script को हम दूसरे analytical view से देखेंगे जिससे आप compare करने के बारे में सक्षम हो सकें कि कैसे हम किसी भी script का comparative analysis अपने आप से कर सकते हैं क्योंकि मैंने शुरू में कहा है कि यह एक सामान्य प्रकरिया व्यक्ति विशेश पर निर्वर करती है न की किसी और की प्रिविणा पर हमारा यहां सिरफ उद्देश आपको आपके निवेश के प्रती अवेर करना जागरू करना और आपकी खुद से निर्ने लेने में सक्षमता उत्वन हो यह हमारा उद्देश है और इसी जो educational purpose से हम इन वीडियो को डवलप करते हैं आप नि किते समय बाद आप इसकी expected price behavior क्या हो सकता है comment box में दीजिएगा हम आपका स्वागत करेंगे यहां हम अपनी warning को विराम देते हैं और आपसे पुनह यह अपेक्षा करते हैं कि चैनल को subscribe कीजिए धन्यवाद